फैमिली थोड़ी सी बड़ी हो गई है या नया घर लिया है या गीज़र को अपग्रेड करके थोड़ा सा बड़ा गीज़र लेने की सोचा है, पच्चीस लीटर के गीज़र में इन्वेस्ट करना चाहते हो, लेकिन कंफ्यूज्ड हो आप क्योंकि बजट है थोड़ा सा कम लेकिन क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के वीडियो में मैं बताऊंगा पांच best and yet economical geyser जो आप ले सकते हो, वो भी सेवन थाउजेंड के नीचे, यानी सात हज़ार के बजट से भी कम में। तो ये वीडियो एंड तक देखना, पांचों में से जो पसंद आएगा डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से या ऑफलाइन मार्केट में जैसा आपको पसंद हो वहां जाके फटाफट ले लेना। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज के वीडियो में मैंने पच्चीस लीटर के ऑप्शन लिए हैं, लेकिन केवल प्राइस ये क्राइटेरिया नहीं है ये गीज़र बताने, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो मैं भी आपको गलत गीज़र बताऊंगा और आप खुद भी अगर केवल प्राइस के बेसिस पे जज करोगे तो गलत गीज़र ले बैठोगे। किसी भी गीज़र को लेने के लिए तीन बेसिक क्राइटेरिया होते हैं। अगर आपको ये नहीं पता है तो इस पर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, ऊपर I card में आपको लिंक मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। अगर नहीं देखा है तो फटाफट जाके देख लो। उस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी के एडवाइस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर इस वीडियो पर आ गए हो तो मैं आपका काम थोड़ा आसान कर देता हूं, बता देता हूं सीधे डायरेक्टली वो पांच best and yet economical option जो आप ले सकते हो। नंबर पांच पे आता है ओरिएंट का एनेमोर क्लासिक प्रो नाम का मॉडल, जो पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा, यानी छः हज़ार से भी अंदर के प्राइस में। ये गीज़र एक सिलेंड्रिकल डिज़ाइन का है, मेटल की बॉडी है लेकिन कोटेड है तो कोरोजन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसका एलिमेंट जो है वो कॉपर का है लेकिन निकल कोटिंग की गई है to prevent it from corrosion and scaling. ये एक फाइव स्टार गीज़र है और वारंटी मिलती है five plus two plus two की, यानी पाँच साल इनर टैंक पे, दो साल इसके एलिमेंट पे और दो साल कंप्लीट। ये सबसे सस्ता, सुंदर और टिकाऊ ऑप्शन है। अगर आप लेना चाहते हो तो बेझिझक इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। नंबर चार के पोजीशन पे आता है क्रॉम्पटन का आर्नो नियो, जो काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला मॉडल है। सिक्स वन डबल नाइन के प्राइस पे ये आता है। इसका एलिमेंट जो है वो निकल कोटेड है, तो ये पानी जो है वो कॉपर एलिमेंट के मुकाबले थोड़ा सा देर में गर्म करेगा, लेकिन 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 ये आपको कोरोजन और स्केलिंग से भी बचाएगा। मतलब लॉन्जेविटी के लिए, लंबे यूज़ के लिए ये गीज़र काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। ये भी फाइव स्टार रेटेड है और वारंटी भी वही सेम आती है five plus two plus two, यानी five years on inner tank पे, दो साल कंप्लीट और दो साल इसके एलिमेंट पे आपको वारंटी मिल जाएगी। देखने में भी ये पिछले वाले गीज़र से थोड़ा सा अच्छा है, बट सिलेंड्रिकल सेम डिज़ाइन इसकी मिलती है। तो अगर आप क्रॉम्पटन लेना चाहते हैं तो ये गीज़र आपके लिए बेस्ट पड़ेगा। नंबर तीन पे आता है एक बहुत ही पुरानी और रेप्यूटेड गीज़र बनाने वाली कंपनी racold का ब्यूनो प्रो एन एक्स जी नाम का model six seven double nine के प्राइस में ये आता है। इसका इनर टैंक जो है वो टाइटेनियम स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, जिससे कोरोजन और स्केलिंग की प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगी। ये भी एक फाइव स्टार रेटेड गीज़र और वारंटी वही same five plus two plus two मिल जाती है, यानी पाँच साल इनर टैंक पे, दो साल कंप्लीट और दो साल इसके एलिमेंट पे। तो ये गीज़र अगर आप racold ब्रांड को जानते हैं और जानते हैं कितनी अच्छी ब्रांड है, तो ये गीज़र आपके लिए बेस्ट रहेगा।
नंबर दो पे आता है बजाज का शील्ड नाम का गीजर, जिसकी प्राइस सेम है सिक्स सेवन डबल नाइन। लेकिन इस गीजर की एडवांटेज ये है जो इसको नंबर दो पे लाती है, पहला ये एक ब्रांडेड गीजर है, दूसरा फाइव स्टार तो है बाकी गीजरों की तरह, लेकिन इस पे जो वारंटी मिलती है वो होश उड़ा देने वाली। मतलब किसी भी गीजर में किसी भी कैटेगरी में ऐसी वारंटी आपने कभी ना सुनी होगी ना देखी होगी। इस पे आपको वारंटी मिलती है ten plus six plus four, यानी दस साल इसके इनर टैंक पे, छः साल इसके एलिमेंट पे और चार साल की कंप्लीट वारंटी। मतलब एक बार ये गीज़र लगाया तो उसके बाद लगा के भूल जाओ, सारी गारंटी वारंटी गीज़र की कंप्लीट लाइफ स्पैन में कंपनी कवर कर लेगी। तो ये आता है नंबर दो पे और one of the best option बनाता है अगर आप पच्चीस लीटर का गीज़र खरीदने की सोच रहे हो, और लुक में भी थोड़ा सा बेटर है बाकी गीज़र से कंपैरिजन में। नंबर वन गीजर अगेन है क्रॉम्पटन का ही एमिका प्रो नाम का मॉडल, जो आपको आता है जस्ट अबव सेवन थाउजेंड यानी सेवन वन नाइन नाइन। लेकिन इसको मैंने मेंशन इसीलिए किया क्योंकि इस गीजर को मिस आउट नहीं कर सकते जस्ट because of price, जो कि हमारे बजट यानी सात हज़ार से बस दो सौ रुपये ऊपर है। लेकिन कार्ड वगैरह और कुछ दिवाली ऑफर लगा के आपको सात हज़ार या उसके अंदर भी ये गीज़र मिल जाएगा। इस गीज़र की खासियत यह है कि इस ऑप्शन में जो मैंने आपको बताया सारे गीज़र जो हैं वो सिलेंड्रिकल शेप के हैं और ओल्ड डिज़ाइन के हैं। तो अगर आपके बाथरूम में गीज़र विजिबली दिखता है तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये गीज़र एकमात्र इस लिस्ट में है जो स्क्वायरिश डिज़ाइन में है, डुअल कलर टोन में आता है, सामने रेड एंड ग्रीन कलर के डिजिटल डिस्प्ले भी मिलते हैं, पानी कब गर्म हो रहा है और कब कट ऑफ हो गया ये दिखाने के लिए। इसका जो इनर टैंक है वो ग्लास लाइन का है, हीटिंग एलिमेंट भी ग्लास लाइन कोटेड है, वारंटी मिलती है five plus two plus two. मतलब प्राइस तो अच्छी रखी गई है, क्वालिटी के साथ भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हुआ है। तो ये इतनी सारी खूबियों के साथ आता है हमारे लिस्ट में नंबर वन पे। अगर आप आंख बंद करके लेना चाहते हो तो ये ऑप्शन ले सकते हो। ये थे वो पांच गीज़र जो पच्चीस लीटर के हैं और सात हज़ार के बजट के अंदर आते हैं। अगर आप पंद्रह लीटर में भी सेम ऑप्शन ढूंढ रहे हो तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, ऊपर I card में भी मैं लिंक डाल देता हूं। मेरा नाम है संकल्प, आप देख रहे थे ईजी इलेक्ट्रॉनिक्स। सावधान रहिए, सतर्क रहिए, ऐसे यूजफुल एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, उसमें कुछ नहीं जाता आपका, मेरा थोड़ा सा फायदा हो जाएगा। और आपसे मिलूंगा मैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।